पुलिस किस तरहें आप पर जूठे आरोप लगाती है ये जानने के लिए वकील साहब अधिकारी को लेकर आए है मेरे बाओ जी पर मेरे पती पर और अब मेरे बेटे पर पुलिस वालों ने किस दर्ज किये आज का हमारा टॉपिक है जो आपने स्क्रीन में देखा है अगर आपको किसी से डर लगता है इंडिया में पहली बार ऐसा गवर्णिस मिला जहां पर दो औरे तो जल रही है तो उसके लिए सिर्फ पुलिस दाई है बोलना भूलोगा सिर्फ पीएं दाई है बोलना भूलोगा वो लोग भी दाई है जो लोग इनको वोट देते हैं इंडिया को समझने के लिए दो ती शमझना आज बहुत जरूरी होगा बिसाइड मोगोल्स, होन, फ्रांस, डेन्मार्क आपका ब्रिटिश के बाद इंडिया गॉट इस इंडिपेंडेंडेंस इन नाइटिन फॉर्टी सेवन और इंडिया का इंडिपेंडेंस को कॉम्प्रोमाइस किया गा 1992 6 जेसेंबर वेन बाबरी मस्जीद वस ब्रोकन एक तरब ब्रिटिश शोर कर चले जाते हैं सेकेंड वर्ल वर्ड के बाद को कि समझ पाते हैं कि इंडिया को और रूल नहीं किया जाएगा कुई ट मोव्मेंट शुरू हो गया था जिसमें आरेसेस ने पार्ट नहीं लिया था और एक मोव्मेंट शुरूआ 1992 में उसके पहले बीजेपी को भोट नहीं मलता था तो दे टूग सेंटिमेंट ऑफ पीपल दे सेपरेशन सेंटिमेंटल ऑफ पीपल को कि वो समझी ने पाए देश को जोड़के कैसे रखा जाए कुछ भोटर है जिनका पेट भरती है दिमाग में गोवर भरती है वो लोग 1992 का इस एक्ट को समझे कि ये लोग हिंदू को बचाने आ रहे हैं तो 2023 में दो औरतों को जला कर ये क्या प्रमान करना चाह रहे थे इन्डिपेंडेस हम लोग को 1947 में मिला और 1992 sih December में वो इंडिपेंडेस हमने खुद के हाथ से जला ढूंब भरत बाशी वो मुस्लिम हो वो हिंदू हो इसाई हो जैन हो उस जिन हमने अपने हाथ से हमारे देश का इंडिपेंडेस को जला दिया उसके बाद बीजए वही किया जो उसको करना चाहिए था देश को सेपरेट करने के लिए अटल जी आए शाइनिंग इंडिया चल रहा था आपने नोटिस नहीं किया तब हमारे देश में CAA का एक ओफर लाया गया कि आपको प्रमान करना पड़ेगा आप देश के सिटिजन है और पेंशन को उठा दिया गया हर साधरन नागरिक के उपर ये एक वार था जो हम लोग समझी नहीं पाए इंडिपेंडेंस 1947 में मिला और उसके बाद वो इंडिपेंडेंस गुम हो गया 1992 उसके बाद इंडिया में कुछ अच्छा हो गई नहीं पीवी नर्शीमा राव का अगर आप गौबर्नेंस देके जब इंडिया में फाइनेशनल चेंज आया एकोनामिक चेंज आया जिनको ये लोग बोलते रहे थे कि ये मौनी बावा थे मैंने हमारे एक्स प्राइब मिनिस्टर श्री मनमोहन सेंग जी उनके अंडर में 35.5% अगर ये 5.5% को आप ग्रोथ पकर भी ले ये ग्रोथ है 400 रुपे के सिलिंडर 1100 करना तेल का दाम 60 से 110 कर लेना हर चीज का दाम बढ़ा देना पहले से रामपूर में 10 रुपे का 4 पूरी मिलता था आज 24 रुपे हमें 3 पूरी मिलता है तो आप समझ पाईएगा देश को ये कहां ले गए एकनॉमिक इंडिपेंडेंस से हम लोग को डिपेंडेंसी कर दिया देश में और गरीवी बढ़ाते रहे दोहजर चौदे में ये ग्रीन एनरजी का बात कर रहे थे अदानी का हाथ पकड़ कर आज वो ग्रीन एनरजी गंगा के अंदर है क्योंकि हमारे देश के गावर्वर्मेंट को गौवर्नेंस नहीं आता है इसके करन गौवर्नेस अब क्या होता है सोचिए आप राम राजित्य का बात कर रहे हैं और राम जी बाबरी मस्जिद तोर रहे हैं ये सोसना भी पाप है बट यह इनोंने किया एक तरफ राम का फिगर रखा और ये तरह बाबरी मसजित तोड़ते रहे। क्योंकि राम कभी बाबरी मसजित तोड़ते नहीं, बलकि राम को अगर ये राजयत्ता मिलता, तो इस दिधार गितने भी डिविजन्स हैं वो सब को एक करकर, राज्य सभा में हर जाती के लोग को भेज कर बोलते जो इंडिया को इनाइट करना बोलो जो अभी बीजेबी के जितने भी सांगसद हैं MP हैं MLA हैं कांसिलर्स हैं एक मंच पर आके खुद का मंच बना के वो बोल नहीं पाएंगे जो इंडियन्स बनाइं ये दम उनमें है ही नहीं आज जितने भी लोग हमारे देश में हैं मैंने में एक दिन आपको देश के लिए देना है क्योंकि उन्होंने तोड़ा था वो कभी जोर पाएंगे ही नहीं सोचिए रामराजित्य का पुलिस मनें सेफली अगर बोला जाए तो बिहार, इनपी, महराष्टर, यूपी जहां से ये रामराजित्य का भाषन हमारे पास आता है रामराजित्य का पुलिस एक लड़की को जो देशीत में गाना गा रही है नहा जी के घर बहुत जाए नहा आखिर किस तनाव से गुजर रही है तो मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कुछ दुनों पहले की तस्मीर ये विडियो देखिए, एक बार फिर पूरे स्क्रीन्स पर देखिए निया सिंग राठोर के घर उत्तरपदेश पुलीस पहुँच गई है कानपूर की पुलीस वही पुलीस, वही कानपूर का पुलीस आपके घर पे पहुच रहा है कि आपने बहुत बढ़िया काम किया चलिए आपको पुलीस चेशन ले जाकर हम लोग एक अवार्ड देते हैं एक लग का अवार्ड जो ये गॉवर्मेंट शायद दे रहा हो ये तो सकेगा नहीं बाजबला गॉवर्मेंट जरूर सक जाएगा एक सेटिफिकेट दे रहे हैं तो आपको पुलीस आपको पुलीस अगर देश के बस्ती को उजार रहा है वो रामराजित नहीं आएगा वो रावनराज आएगा स्रिलंका का इसलिए देश के प्राइम मिनिस्टर को स्रिलंका पहुचना पढ़ता है अदानी जी के लिए बीट करने के लिए अज मंगला देश पहुचना पढ़ता है कोल बिक्री करने के लिए बट जो गाय पचार होता है उसको official trade अभी तक नहीं बना पाते हैं जबकि भगवान ने उनके हाथ में ऐसे करके दिया था जो आप गाय का business करो उनके साथ कोई जैनी है जो सबसे बड़ा cow trade करते हैं हमारे देश में बट हमारे देश का bad luck है governance नहीं आने के कारण हमारा देश government का हाथ पकड़के जल रहा है और ELIC 15,000 करोर का loss कर रहा है हमारे देश के bank का पैसा उर जा रहा है फिर भी bank से loan बन नहीं करके अलादा separate account of bank loans अभी तक शुरू भी नहीं हुआ है सोचिए bank का fraud नियरली 100 करोर पर डे है ये google बोल रहा है आप खोल के जरूर से सर्च कर लीजेगा recent कल पंजाब का एक news आया खालिस्तानी movement आप सोचिए एक साल हमारे देश के पंजाब के फार्मर लोग बैटे रहे दिली में तब ऐसा कुछ भी movement नहीं हुआ जहां आप आगिया पंजाब में ये national movement शुरू हो गया खालिस्तानी का क्यों हुआ उधर देख तो बहुत interesting slogan भी उठा है कि अगर ये हिंदु राष्ट चाते है तो हम खालिस्तानी क्यों नहीं मांगेंगे ये actually बीजेबी का ही करवाया हुआ movement है बढ़ना खालिस्तानी कहां से उठेंगे अगर आपको ये कहा जाए जो आप आमस्वे के रस्ते में निकल परो आपके पीछे हाम है arrest भी नहीं होगा इंद्रागंधी के जैसे अगर इनका फॉलादी सोच होता तब जाके ये blue star कर पाते देली का दंगा क्या प्रमान करता है कि हमारे home minister को देश कभी नहीं चलाना आएगा बढ़ना अगर देली में दंगा होता है तो पूरा भारत में दंगा होने में बीजेबी को कौन अटका पाएगा क्योंकि आपके सोच में ये बीजेबी का दोस्ट नहीं है वो तो कोशिश करेंगे जो देश का आजमी देश का आजमी से भीड़े और ये सोचे जो हमारे पास कोई alternative नहीं है सबसे बड़ा alternative है आपके पास भोट आप किसी को नहीं चाहते हैं तो उसके option में आपको 23 और आजमी मिल जाएगे भोट देने के लिए आप उनी को भोट डे जीजे क्योंकि भोट प्राइम मिनिस्टर नहीं चलाते हैं देश कोई भी प्राइम मिनिस्टर नहीं चलाते हैं ये लगता है apparently जैसे हमारे देश में justice लगता है इसलिए हमने आपको पहले cinema का शौट दिखाया यही शौट रियालिटी में है धारकन का दस हजर आदिवाशी को उन्होंने जेल में भरके रखा था तब शोरें साब ने काया था अगर हम लोग जीत के आये तो यह दस हजर आदमी को जेल से निकाल लेंगे हमारे देश के जितने भी rich आदमी हैं जिनको भी अच्छा salary मिलता है हमारे देश में वही लोगी commission लेते हैं घूश लेते हैं corrupted होते हैं हमारे देश के जो bank से lonely आर वापस नहीं क्या वही तो असली में चोर हैं इसलिए share का दाव गिरता है और उठता है बन middle class और lower middle का दाव ना उठता है ना गिरता है अगर हमारे देश के लोग जो हमारे news का सार मर्म है हमारे देश के अगर citizen हर पांस साल में government को ही change कर दे तो इस तकलीश से हम लोगों को गुजरना ही नहीं पड़ेगा पुलिस को अगर देश हीत में बैभार किया जाए तो हमारे देश का एक एस पी हमारे देश के कुछ citizens को promote कर रहे होंगे कुछ पद्शी को promote कर रहे होंगे और उनको news channel में हम लोग सुनेंगे आज भी हमारा news खतम होगा एक wonderful news के साथ the news of our citizens of India पुंडिचरी में बैठ कर एलीस वांडरलैंड का स्टोरी क्या wonderful काम कर रही है वो वो जब छोटी थी 21 साल की थी तो वो एक दोस के यहां गई उनकी दोस बहार थी तो वो बैटी थी अकेली तो एक लड़की आई विक्षा मांगने के लिए तो they started talking यह बात करते करते उन्होंने उनका address लिया साथ-ाथ दिन के अंदर उन्होंने एक school खोला जहां पर पहला admission इस लड़की को मिला आज डेट्सों से ज़्यादा बच्चे उधर से पढ़के कोई doctor बने हैं कोई engineer बने हैं कोई infil बने हैं और वो लोगी अब इस school का take care करते हैं एक girls hostel खुला है एक men's hostel खुला है हमारा देश का story वो आदमी लोग है जो लोग इस देश को आगे लेके जा रहा है हमारा देश का कोई भी news political नहीं है वो लोग सिरफ देश को divide कर पाएंगे जात को जात से अलग कर पाएंगे और यही सोच हमारे देश को divide करेगा क्योंकि आप जो voter हैं वो सोची नहीं पाए आज सक जो आप से कुछ होगा क्योंकि ये लोगों ने आपको समझा दिया कि आप से कुछ नहीं हो पाएगा आप एक individual हैं आप अपने पाड़ा में आपके cluster of building में मैंने में एक दिन सिरफ पुराना खबर का कागज खाता बुक जमा दे कर अपने लोकालिटी को एक कर सकते हैं 2000 आदमी सुबह 10 बजा आकर ये जमा दे रहा है और वो आदमी जना गना मना गा रहा है या तो कोई nationalistic song गा रहा है वही video होकर सब news channel में चला जा रहा है हम तो प्रोमोटी कर रहे हैं development journalism अगर ये हो सकता है तब हमारा देश कभी separated नहीं होगा 1992 में जो भूल काम हम लोगों ने करने दिया इनको जिसके करन आज देश और भी divide होगा because of BJP तब ही ये Congress से डरते हैं क्योंकि वो जोर रहे थे आज 3-4 मेले का जो वाक ता 4,000 किलोमेटर का रहूल गांदी का Congress तब भी जोर रहा था Congress अभी भी जोर रहा है बट ये joining सिरफ digitally नहीं होगा आपको रस्ते में उतरना पड़ेगा हर Congress office से newspaper bank खोल कर social capital बनाना पड़ेगा mobile से video record करके भीजना पड़ेगा तब जाके ये डेश जुड़ेगा हर CPM office से जो लोग कहते हैं हम लोग इंसान के साथ हैं वो इंसान के साथ नहीं हैं जब तक वो काम में परिनत ना करे और ध्यान रखिएगा राम राजित्त मेंस राम कभी बाबरी को तोड़ते ही नहीं बलकि अगर उनको अभी ये देश मिलता तो हर जात को जोड़ देते और sports को आगे लेके जाते हमारा देश ओलिंपियन बनाता ना कि वो गरीब बनाता जिसका घर अभी जल रहा है देश डर रहा है देश डर रहा है चाइना के सामने जो देश डरता है वो देश के प्राइम मिनिस्टर को पहले ही जिस दिन ये न्यू जाया रिजिगनेशन दे देना चाहिए था अदानी कैन बीए फेलियर बट गौवर्नेस क्यानाट अगर आपके लिए एक इंसान भी मरता है यू दो नॉट है मोरल राइट तो कंटीनू यू शूड हब टेकन दे रिस्पॉंसिबिलिटी उन्निस लाख लोग आज सीए के अंडर में असाम में घूम रहे हैं रस्ता में करोरो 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 खर्चा कर गया इसलिए सीए से डर कर अभी पीछे चले गए अगर आप भी दे सकते थे हो सकता है एक करोर लोग जिनके पास प्रॉपर पेपर नहीं है उनको स्वागत कीजिए लोग तो देश छोर कर जा रहे हैं आपके डर से यह गौवर्मेंट नहीं है ना गौवर्नेस है पोस्टर लगा कर और किसी का भूल पकड़कर आप देश तो नहीं च जाता है वो लड़ू सिरफ अब खा के खतम कर सकीएगा राम राज्यत में लड़ू बना कर सिटिजन्स को भेजना चाहिए था उधर आपने सिनियर सिटिजन्शिप रेलवेज में उठा लिया आपका हर प्रॉमिस आज जूटा लगता है और जूट कोई देश को नहीं चल जाएगा वो लोग देखकर आपकी बार समझ कर भोट देंगे सिरफ आपको नहीं देंगे और किसी को देंगे तब ही हमारा देश में गनातंटर फिड़े का 1947 का नॉट ऑफ 1992 हम नरेश जैन हमको सुनने के लिए धन्नबाद कैसा लगा जरूर कॉमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा क्यों अच्छा लगा जरूर दो शब्र इसके बारे में कहिएगा थैंक्यू वरी मच्च